तो आज के इस विडिये में आपको बताऊंगा कि आपका जो कीपयाड है आपको शोर नहीं हो रहा तो इस प्राउलिम का सॉलुशन कैसे ठीक करना है आज के इस विडिये में आपको बताऊंगा आप देख पा रहे होंगे जब भी मैं या पर कोई कीपयाड टाइपिंग करना चाहता हूँ तो मेरा केपड यापर शोऔ नहीं हो रहा तो आपकी फोन में इस तरीके का प्रावलीम आ रहा है तो इसे कैसे टिक करना है आज के इस वीडियों में आपको पूरी डीटेल के साथ बताओंगा तो इस वीडियों को आपको पुरा देखना है प्राइब को आप को पूरा कि सुख्राइब करना हिए對 लेवं आपको पूरा देखने लिए और गाव सब्सक्राइब note के साथ बताते हैं ना फर आप आपको क्या शेटिंग करना हिए तो दोस्तों आप वह देख रहा होंगे या पर मुझे keypad या पर show नहीं कर रहा तो चलिए आपको बताते तो इसका problem क्या है तो चलिए start करते हैं दोस्तों आप देख पा रहे होंगे या पर जो मेरा keypad है या पर show नहीं कर रहा उसके लिए आपको क्या करना है आप सबसे पहले या पर सारा या पर कुछ कर देंगे उसके बाद आप उपर से slide करेंगे और उसके बाद आप setting वाल आक्षन पर click करेंगे तो या पर आप आ जाओगे या तो अपने mobile के जो screen पर या पर setting वाल आक्षन होगा वापर भी आप click कर सकते हो उसके बाद आप देख पाएंगे या पर setting वाल आक्षन है तो या पर आप click करेंगे तो directly या इस setting पर आ जाएंगे आने के बाद आपको scroll करते होगे नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप देख पा रहेंगे या पर उसके बाद आपको या पर additional setting या पर आपको click करना है और click करने के बाद आप दो नंबर के auction पर आपको click करना है language input तो यहाँ पर click करेंगे या तो आपको इस तरीके का जो keypad language input वाला auction नहीं मिल रहा है तो आप क्या करेंगे उपर पर आपको search वाला auction दिखा देगा यहाँ पर आपको बोल के यहाँ पर type कर देना है उसके बाद आप देख पाएंगे यहाँ पर language input आचुका है इस auction पर आपको click कर देना है language input पर click कर देना है और click करने के बाद आपको कुछ options को आपको on कर देना है तो आप देख पाएंगे या पर setting है पूरे setting है इसको आपको setting कर देने हैं तो आप क्या करेंगे सबसे नीचे आएंगे setting पर klik करने के बाद और additional setting पर klik करेंगे और klik करने के बाद दो number के option पर klik करेंगे लेंग्वेज इंपुट इस पर क्लिक करने के बाद आप देख पाएंगे यापर यापर आपको दो सेटिंग करने होती है मैं बता दू यापर आप पहले नंबर के आक्षन पर क्लिक करेंगे यापर तो इस तरह के क्या आपको दिखाए देगा तो आपको क्या करना है यापर नीचे manage keywords यहापर आपको click करना है तो हम यहापर click कर देते हैं तो आपको इसे क्या करना है इसे on कर देना है आप देख पाएंगे यहापर आपको कई भी click नहीं करना है यहापर setting वाले auction पर आपको कोई changes नहीं करना है उपर वाला auction है इसे स्रिफ on कर देने दोस्तों on कर देने के बाद आप देख पाएंगे जो अपने mobile में जो keyword है या पर type करने का वह कीपाड है ओ आया है की नई आप देख पाएंगे यापर अबितक तो नई आया है आप देख पाएंगे यापर तो आपको क्या करना है फिर से एक सेटिंग कर लेनी है बैक आना है यापर बैक आने के बाद आप देख पाएंगे यापर उपर क्लिक करने के बाद आपको Google and Typing यापर क्लिक कर देना है उसके बाद यापर क्लिक करना है और यापर कैंसल कर देना है उसके बाद आप देख पाएंगे आपके जो मोबाल काकी पैड़ है वो यह आपर शोग कर रहा होगा तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो प्लीज वीडियो को शेयर कीजे दोस्तों के साथ और हमारे इस चानल पर अपने हो तो चानल को सब्क्राइब करना और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूले तो चलिए मिलते नेक शुड़ में तब तक के लिए बाई बाई